हेलो हिमाचल वासियों, क्या हाल है? आइए जानते हैं हिमाचल प्रदेश की बड़ी खबर और आज शाम तक के हिमाचल की मुख्य समाचार पर नजर डालते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओल्ड पेंशन के लिए सीएम का इंतजार, वित्त विभाग ने मुख्यमंत्री कार्यालय भेजी ओपीएस की फाइल। जी राज्य में करीब 20 साल के अंतराल के बाद नेशनल पेंशन सिस्टम की जगह ओल्ड पेंशन को लागू करने की सारी तैयारियां पूरी हो गई है। वहीं वित्त विभाग ने ओल्ड पेंशन की फाइल सभी औपचारिकताओं को पूरा करने के बाद मुख्यमंत्री कार्यालय भेज दी है। बता दें कि सुखविंदर सिंह सुक्खू के अपने चुनाव क्षेत्र नादौन से शिमला लौटने के बाद इस फाइल पर फैसला हो जाएगा। इसके साथ ही इस बारे में नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगी। अब सिर्फ सीएम की वापसी का इंतजार है। वहीं कैबिनेट में हुए फैसले के अनुसार पहली अप्रैल दो हज़ार तेईस से एनपीएस कंट्रीब्यूशन को भी बंद किया जा रहा है, यानी वर्तमान एनपीएस कर्मचारियों के जीपीएफ अकाउंट अलग से खोले जा रहे हैं। इस सारी प्रक्रिया में वक्त भी लगेगा। वहीं विधि विभाग ने इससे पहले वित्त विभाग से आए ड्राफ्ट को फाइनल कर दिया था। 2016 के बाद रिटायर तो करें इंतजार, महालेखाकार कार्यालय से पे फिक्सेशन न होने से नहीं मिली संशोधित वेतन पेंशन। जी हिमाचल में सरकारी कर्मचारियों को बेशक नए पे कमीशन का लाभ मिल गया हो, लेकिन 2016 से 2022 के बीच रिटायर हुए हजारों कर्मचारियों को संशोधित पेंशन नहीं मिली है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि महालेखाकार कार्यालय से इनकी पे फिक्सेशन नहीं हो पाई है। अब इन्हें नए साल यानी 2024 में ही वित्तीय लाभ मिलने की उम्मीद है। वहीं हिमाचल में पूर्व जयराम सरकार ने नए वेतन आयोग वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस मई छह साल की अवधि व्यतीत होने के बाद लागू किया था। यह 2016 में मिलना था, जिसे 2022 में दिया गया। इसे छह साल तक की लंबी अवधि में वेतन निर्धारण और पेंशन संशोधन के करीब चौवालीस हजार बने थे, जिन्हें महालेखाकार कार्यालय को भेजा गया। वहीं 2016 से पहले रिटायर हुए करीब 6000 कर्मचारियों की पेंशन में संशोधन के केस भी महालेखाकार को ही भेजे गए हैं। वहीं वित्त विभाग के ताजा आंकड़े के अनुसार वर्ष 2016 से 2022 के बीच रिटायर कर्मचारियों के चौवालीस हजार मामले में से इक्कीस हजार चार सौ तैंतालीस मामलों का निपटारा कर लिया गया है, जबकि करीब बाईस हजार मामलों पर अभी महालेखाकार द्वारा काम किया जा रहा है। फर्जी पेंशन धारकों से अढ़ाई करोड़ रिकवर, कांगड़ा जिला में कल्याण विभाग ने हर महीने 20 लाख तक की वसूली। जय हिमाचल प्रदेश के सबसे बड़े जिला कांगड़ा में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग से फ्रॉड पेंशन ले रहे सैकड़ों लोगों से कल्याण विभाग ने अढ़ाई करोड़ रुपए की रिकवरी की है। वहीं विभाग ने कांगड़ा में वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में उक्त राशि की वसूली की है। मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि हर माह पंद्रह से बीस लाख की रिकवरी कांगड़ा के अठारह कल्याण तहसीलों के तहत की गई है। वहीं कल्याण विभाग की दर्जनों योजनाओं में लगातार हो रहे जाली कार्यालयों को देखते हुए अभी और अधिक शिकंजा कसा जाएगा। प्रेसिडेंट के दौरे में बदलाव, अब तीन नहीं चार दिन शिमला में रुकेंगी राष्ट्रपति मुर्मू। जी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पहले शिमला दौरे में कुछ बदलाव हुआ है। वह राष्ट्रपति अब तीन की बजाय चार दिन शिमला में रुकेंगी और 20 अप्रैल के बजाय 21 अप्रैल की सुबह दिल्ली के लिए वापस लौटेंगी। उनका पहला विजिट होने के कारण इस बार हिमाचल पुलिस के बजाय भारतीय सेना गार्ड ऑफ ऑनर देगी। यह गार्ड ऑफ ऑनर उनके आगमन पर अठारह अप्रैल को ही होगा। वह हेलीकॉप्टरों के माध्यम से छाराबड़ा के कल्याणी हेलीपैड पर उतरेंगे। वह पहले दिन ही शाम को राजभवन में प्रेसिडेंट के लिए सिविक रिसेप्शन रखी गई है। हालांकि शिमला में मेयर के न होने के कारण यह किसकी ओर से होगी, यह अभी राष्ट्रपति कार्यालय ही तय करना है। इस सिविक रिसेप्शन में राष्ट्रपति के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम और डिनर इत्यादि भी होगा। वहीं अगले तीन उन्नीस अप्रैल को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के छब्बीसवें दीक्षांत समारोह की अध्यक्षता करेंगी।
पूर्व सचिव अकेश तक न्यायिक हिरासत में चयन आयोग में परीक्षा भर्ती घोटाले पर अदालत ने किया कसा शिकंजा। जे परीक्षा भर्ती घोटाले के चलते भंग किए जा चुके हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के पूर्व सचिव व एचएएस अधिकारी डॉक्टर जितेंद्र कंवर को छह दिन के पुलिस रिमांड के बाद सोमवार को फिर कोर्ट में पेश किया गया। वहीं कोर्ट ने आरोपी को इक्कीस अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। वहीं दरअसल पूर्व सचिव से इन तीन महीनों की अवधि के दौरान इतनी दफा विजिलेंस पूछताछ कर चुकी है कि पिछले दिनों उनके अरेस्ट करने के बाद शायद अब ऐसा कुछ शेष नहीं बचा जो कि आरोपी से पूछना तो है, इसलिए शायद जांच एजेंसी ने दोबारा पुलिस रिमांड की मांग की है। निःशुल्क किताबों का पैटर्न बदलाव, इस बार बुक्स के नाम भी सेट में अंकित, बांटने में नहीं होगी दिक्कत। जय हिमाचल प्रदेश के स्कूली विद्यार्थियों को इस बार सत्र शुरू होते ही समय पर किताबें मिल गई है, लेकिन किताबों के वितरण में किसी प्रकार की दिक्कत न हो, इसके लिए शिक्षा विभाग ने इस बार पैटर्न में बदलाव किया है। इसमें क्लस्टर वाइज और किताबें बटेंगी, उसमें पहले से भी बुक्स के नाम और नंबर भी दिए गए हैं। हर साल यह दिक्कत आती थी कि कई बार आवंटन के समय कुछ किताबें पहुंचती ही नहीं थी, लेकिन इस बार पूरे सेट तैयार किए गए हैं और क्लस्टर वाइज इन्हें बांटा जा रहा है। इसके साथ ही डिपो होल्डर के आवंटन पूरा होने के बाद साइन भी होंगे। वहीं प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से सभी स्कूलों को निर्देश जारी किए गए हैं कि यदि स्कूलों में छात्रों की एनरोलमेंट बढ़ती है तो स्कूल अपने स्तर पाँच से दस सेट्स की अतिरिक्त डिमांड विभाग को भेजें। वहीं एक्स्ट्रा डिमांड पर किताबों स्कूलों को उपलब्ध करवा दी जाएंगी। इस बारे में सभी डिप्टी डायरेक्टर और और डाइट केंद्रों को भी निर्देश जारी कर दिए गए हैं। सलमान खान को फिर मिली जान से मारने की धमकी, कॉल कर कहा तीस अप्रैल को मार दूंगा। जब बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को एक बार फिर जान से मारने की धमकी मिली है। वहीं फोन पर धमकी देने वाले शख्स ने कहा कि वह सलमान खान को तीस अप्रैल को मार देगा। यह फोन मुंबई पुलिस के कंट्रोल रूम में आया और अपनी पहचान जोधपुर के रॉकी भाई के रूप में बताई, साथ ही खुद को गोरक्षक बताया। वहीं पुलिस ने इस पर केस दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। मानसून में रूठेंगे इंद्रदेव, स्काई मेट का अनुमान, इस साल बरसात में सामान्य से कम बरसेंगे बादल। जे इस साल मानसून सामान्य से कम रहने का अनुमान है। वहीं private weather agency Skymet ने सोमवार को मानसून का अनुमान जारी किया है। इससे देश में अनाज की पैदावार प्रभावित हो सकती है। वहीं प्रोडक्शन कम होने पर महंगाई बढ़ सकती है। वहीं स्काईमेट ने जनवरी से भी मानसून के सामान्य से कम रहने का अनुमान लगाया था और अब उसने अपने उसी आउटलुक को बरकरार रखा है। वहीं देश में किसान आमतौर पर पहली जून से गर्मियों की फसलों की बुआई शुरू करते हैं। यह वह समय होता है जब मानसून की बारिश भारत पहुंचती है। वहीं फसल की बुआई अगस्त की शुरुआत तक जारी रहती है। वहीं सामान्य से कम मानसून के कारण देश में अनाज की पैदावार को नुकसान पहुंच सकता है। रिपोर्ट में खुलासा, हिमाचल में घाटे का बोझ हो रही है सरकारी बसें, फिर भी हो रही है मुफ्त सवारी। जय हिमाचल पथ परिवहन निगम यानी एचआरटीसी घाटे के बावजूद मुफ्त सेवाओं पर सालाना चार सौ चौंतीस करोड़ रुपए खर्च कर रहा है। वहीं विधानसभा में डिप्टी सीएम की ओर से रखी गई प्रशासनिक रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आई है। इसके मुताबिक वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में एचआरटीसी ने सत्ताईस श्रेणियों के यात्रियों को मुफ्त यात्रा एवं विशेष छूट प्रदान करने में चार सौ तैंतीस करोड़ चौरासी लाख रुपए खर्च किए हैं। वहीं इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक एचआरटीसी का घाटा सत्रह सौ सात करोड़ ग्यारह लाख रुपये था। अभी भी एचआरटीसी करोड़ों रुपये के घाटे में चल रहा है। भर्तियों में गड़बड़ तो जांच करवाएं सरकार, मंडी यूनिवर्सिटी को बंद करने के इरादे से किया जा रहा है बदनाम।
जी हाँ, नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का कहना है कि भर्तियों में अनियमितताओं के नाम से मंडी यूनिवर्सिटी को बदनाम करने का प्रयास किया जा रहा है। अगर भर्तियों में अनियमितताएं हुई है तो सरकार इसकी विजिलेंस जांच क्यों नहीं करवा रही है? वह जांच करवाकर सरकार दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करें, लेकिन यूनिवर्सिटी को अगर बंद करने का प्रयास किया तो भाजपा चुप नहीं बैठेगी। यह पत्रकारों से बात करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री व नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि अपने पहले बजट सत्र में कांग्रेस सरकार विपक्ष के सवालों के आगे बेबस नजर आई, जबकि भाजपा की ओर से विपक्ष की भूमिका महत्वपूर्ण रही। वहीं जयराम ने कहा कि हिमाचल सरकार सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी को बंद करने के लिए साजिश कर रही रच रही है। वहीं नियुक्तियों को लेकर बदनाम करने और फिर लोगों के बीच भ्रम भ्रम की स्थिति पैदा करने की कोशिश की जा रही है। शिमला नगर निगम चुनाव के लिए आज जारी हो सकती है कांग्रेस प्रत्याशियों की सूची, बगावत से बचना होगी चुनौती। जी शिमला नगर निगम चुनाव को लेकर कांग्रेस और बीजेपी की तैयारियां जोरों पर है। वहीं हिमाचल प्रदेश कांग्रेस नगर निगम शिमला चुनाव के लिए आज अपने प्रत्याशियों की सूची जारी कर सकती है। वहीं सोमवार को पूरा दिन हिमाचल कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में बैठक का दौर जारी रहा। नगर निगम चुनाव में भी दस गारंटी देगी कांग्रेस, लोगों से भी मांगे सुझाव। जब विधानसभा चुनाव में दस गारंटी देकर प्रदेश की सत्ता पर काबिज होने के बाद अब कांग्रेस नगर निगम शिमला की सत्ता में वापसी की राह ताक रही है। वहीं निगम चुनाव में भी कांग्रेस विधानसभा चुनाव की तर्ज पर शहर की जनता को दस गारंटी देगी। वहीं अगले दस दिन के भीतर घोषणा पत्र जारी किया जाएगा। बता दें कि जनता की राय पर घोषणा पत्र तैयार होगा और इसके लिए सभी की राय ली जाएगी। वहीं वार्ड स्तर पर जाकर लोगों की राय ली जाएगी। चलिए वो चलता है शाम की आखिरी खबर। हिमाचल में कोरोना के सत्रह सौ बासठ एक्टिव केस, चौबीस घंटे में चार सौ बाईस नए संक्रमित मिले। कांगड़ा में सबसे ज्यादा एक सौ छब्बीस पॉजिटिव, चार सौ चौबीस मरीज ठीक हुए भी। जय हिमाचल प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले हर दिन नया रिकॉर्ड बना रहे हैं। वहीं बीते 24 घंटों के दौरान प्रदेश में 422 नए मरीज पॉजिटिव मिले हैं। यह इस साल के अब तक के सबसे ज्यादा केस है, लेकिन राहत की बात यह है कि किसी मरीज की मौत संक्रमण से जूझते हुए नहीं हुई है। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।